रेलवे स्टेशन पर प्रवासी मजदूरों की भीड़ जुटी नजर आई। बड़ी संख्या में ये मजदूर अपने परिवार के साथ रेलवे स्टेशन के बाहर खड़े दिखाई दिए। भीड़ में महिलाएं और छोटे बच्चे भी शामिल थे। इस दौरान वहां मौजूद लोगों ने Social Distancing का भी पालन नहीं किया। वहां कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने मास्क लगाना भी जरूरी नहीं समझा। इस बीच वहां मौजूद पुलिस वालों ने लोगों को समझाने की कोशिश की, लेकिन इसका भीड़ पर कोई असर होता दिखाई नहीं दिया। कोरोना महामारी की वजह से देश भर में लागू lockdown के बीच उत्तर प्रदेश सरकार ने एक बड़ा फैसला किया है। अब सरकारी स्कूलों के बच्चों के घर राशन पहुंचाया जाएगा। इतना ही नहीं, बच्चों के अभिभावकों के खाते में एक हजार रुपए डाले जाएंगे। यूपी सरकार के नए फैसले के मुताबिक मिड डे मील का राशन बच्चों के घर पहुंचाने का बंदोबस्त किया जा रहा है। इस फैसले से उत्तर प्रदेश के करीब एक करोड़ अस्सी लाख बच्चों को मिलेगा फायदा। महाराष्ट्र के पुणे में काशीबाई नवले अस्पताल के स्वास्थ्य कर्मचारियों ने नाराज होकर प्रदर्शन शुरू कर दिया। अस्पताल के परिसर में स्वास्थ्यकर्मी एकजुट होकर धरने पर बैठ गए। प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों ने अस्पताल प्रशासन पर पिछले छह महीने से वेतन नहीं देने का आरोप लगाते हुए नाराजगी जताई। कोरोना के संकट के बीच बड़ी संख्या में स्वास्थ्य कर्मचारियों ने वेतन की मांग करते हुए प्रदर्शन किया। भारत में कोरोना के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं। भारत में कोरोना मरीजों का जो आंकड़ा है एक लाख तिहत्तर हजार सात सौ तिरसठ तक जा पहुंचा है और अब तक बयासी हजार तीन सौ सत्तर मरीज ठीक भी हो चुके हैं। वहीं कोरोना से चार हजार नौ सौ इकहत्तर मरीजों की मौत भी हुई है। कुल मिलाकर भारत में इस वक्त छियासी हजार चार सौ बाईस एक्टिव केस हैं। तो वहीं पिछले चौबीस घंटे में भारत में सात हजार नौ सौ चौंसठ कोरोना मरीज बढ़े हैं, जो अब तक का चौबीस घंटे में नए कोरोना मरीजों का सबसे बड़ा आंकड़ा है। देश के ज्यादातर राज्य कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं, लेकिन इनमें से कुछ राज्य ऐसे हैं जहां कोरोना की चपेट में आने वाले मरीजों की तादाद लगातार बढ़ रही है और वहां कोरोना के मरीज भी बहुत ज्यादा हैं। सबसे खराब हालात महाराष्ट्र में हैं, जहां पर कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। वहां पर मरीजों की तादाद बासठ हजार के पार जा पहुंची है। कोरोना से जूझ रहे राज्यों में तमिलनाडु दूसरे नंबर पर है, जहां अब तक कोरोना के मरीजों की संख्या बीस हजार से ज्यादा हो चुकी है। तो वहीं कोरोना मरीजों की संख्या के मामले में तीसरे नंबर पर है दिल्ली, जहां सत्रह हजार तीन सौ छियासी मरीज हो चुके हैं। गुजरात चौथे नंबर पर है, जहां कोरोना मरीजों का आंकड़ा करीब सोलह हजार हो चुका है और पांचवें नंबर पर राजस्थान, जहां कोरोना मरीजों की संख्या आठ हजार तीन सौ पैंसठ है। कोरोना वायरस के कहर से पूरी दुनिया बेहाल है। दुनिया के एक सौ पिचासी देश इस वक्त कोरोना महामारी से जूझ रहे हैं, लेकिन कुछ देशों में हालात बहुत ज्यादा खराब हैं और ऐसे देशों में पहले नंबर पर आता है अमेरिका, जहां कोरोना के मरीज सत्रह लाख सैंतालीस हजार से ज्यादा हो चुके हैं। वहीं ब्राजील दूसरे नंबर पर, जहां मरीजों की संख्या चार लाख पैंसठ हजार के पार पहुंच गई है। रूस इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है, जहां कोरोना मरीजों की संख्या तीन लाख सत्तासी हजार के पार जा पहुंची है। ब्रिटेन चौथे नंबर पर, जहां कोरोना के मरीजों की तादाद दो लाख बहत्तर हजार से भी ज्यादा है और पांचवें नंबर पर स्पेन है, जहां कोरोना मरीजों की संख्या दो लाख अड़तीस हजार पांच सौ चौसठ है। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में सुरक्षा बल और आतंकियों के बीच मुठभेड़ में दो आतंकियों के मारे जाने की खबर है। कुलगाम के वानपुरा इलाके में सुरक्षा बल ने तीन आतंकवादियों को घेरा था। खुद को घिरा देखकर आतंकियों ने सुरक्षा बल पर फायरिंग शुरू कर दी थी, जिसमें दो आतंकवादियों के मार गिराए जाने की खबर सामने आई है।
बढ़िया कृष्णा शाबाश।